Keep going, keep growing, follow your heart and do not look back. Welcome back to my YouTube channel with another informative video. जैसा कि आपको पहले बता चुकी हूँ कि UK Work Visa cost क्या है, चाहे आप आउटसाइड Uk या इनसाइड Uk से वर्क वीज़ा अप्लाई कर रहे हो तो उस पर वीज़ा फ़ी और आईएचएस फ़ी कितनी होगी। चाहे आप थ्री ईयर का वीज़ा अप्लाई कर रहे हो या more than three year visa apply कर रहे हो, टोटल कॉस्ट क्या होगी। तो ये सब मैं आपको पहली वीडियो में बता चुकी हूँ। तो उस वीडियो का जो है वो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी ताकि आपके लिए इजी हो जाए उस वीडियो को देखना। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपके लिए कितना फ़ंड जो है वो आपके बैंक अकाउंट में होना चाहिए और आपकी कंपनी कॉस्ट इशू करवाने का और लाइसेंस इशू करवाने के लिए जो आपके लिए पे करती है वो बेसिकली आपको इस वीडियो में बताऊंगी। तो वीडियो को जो है वो एंड तक देखिएगा, कोई भी पॉइंट जो है वो स्किप मत कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो जैसा कि मैं आपको पहले वीडियो में बता चुकी हूँ कि Uk visa अप्लाई करने के लिए जो है वो आपको कितनी फ़ी जो है वो पे करना पड़ेगी और UK Work Visa अप्लाई करने के बाद आपके बैंक अकाउंट में जो है वो 1270 पाउंड जो होने चाहिए। लोग बहुत कंफ्यूज हैं कि किस केस में जो है वो उनको फ़ंड शो करने पड़ते हैं। फर्स्टली अगर आप वन ईयर से Uk में रह रहे हो तो आपको फ़ंड शो करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। सेकेंडली अगर आपकी कंपनी मेंटेनेंस पे क्लिक करती है, यानी कि आपकी मेंटेनेंस शो करती है आपकी कंपनी कॉस्ट में, क्योंकि उनके लिए जो है वो एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन उनके पास होती है, उसमें जो होता है एक ऑप्शन होता है कि वो आपकी मेंटेनेंस पे अगर वो हेल्प करेगी तो उनके लिए अगर वो उस मेंटेनेंस पे क्लिक करती है तो वो ईज़िली आपके लिए ये ऑफ़र एक्सेप्ट करती है और वो पे करती है, क्योंकि उस केस के लिए उनको एक्स्ट्रा शो नहीं करना पड़ता। तो उस केस में आपको फ़ंड जो हैं वो 1270 पाउंड शो करने नहीं पड़ते। अगर आपकी कंपनी ऐसा नहीं करती तो आपको 1270 पाउंड शो करने पड़ेंगे, जो कि आपके अकाउंट में 28 डेज़ ओल्ड होने चाहिए आपके अकाउंट में। ये हर किसी के लिए नहीं होता। आप अप्लाई करने से पहले जो है वो चेक कर लेना कि ये आपके कॉस्ट पर रिक्वायर्ड हैं या नहीं, तो ही आपको जो है वो शो करना पड़ेंगे अगर ये आपके कॉस्ट पे रिक्वायर्ड हैं तो। अब बात करते हैं वीज़ा कॉस्ट की, जो है वो जब आपको स्पॉन्सरशिप लेते हो तो जो आपको पे करनी पड़ती है। अब बात करते हैं कि आपकी कंपनी को कितना पे करना पड़ता है जब वो आपके लिए स्पॉन्सरशिप लेती है या आपको स्पॉन्सरशिप ऑफ़र करती है। तो सबसे पहले कंपनी के लिए जो है वो मेन चीज़ जो होती है वो होता है लाइसेंस का प्रोसेस। अगर कंपनी छोटी है तो उसके लिए उसको 536 पाउंड जो है वो कंपनी को लाइसेंस फ़ी पे करना पड़ती है और जो वो एक दफ़ा अप्लाई करती है तो तब उसको जो है वो पे करना पड़ते हैं। और ये कुछ कंडीशंस पर डिपेंड करता है कि वो कंपनीज़ किसके अंडर आती हैं। अगर कंपनीज़ के एम्प्लॉयज़ लेस देन फिफ्टी हैं या कंपनी एक छोटी सी कंपनी है तो जो है वो उस पर कंसीडर होगी। तो उस केस में कंपनी को जो है वो five hundred thirty six pound जो है वो लाइसेंस के लिए जो है वो देने पड़ते हैं। इसके बाद बात करते हैं बड़ी कंपनीज़ की, जिसमें मोर देन फिफ्टी एम्प्लॉयज़ होते हैं और उनको जो है वो अगर उनका टर्नओवर जो है वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, अगर उनका टर्नओवर इंक्रीज़ होता है तो उस केस में उन कंपनीज़ को one thousand four hundred seventy six pound जो है वो लाइसेंस के लिए उनको पे करना पड़ते हैं। तो लाइसेंस लेने के बाद जो सबसे इम्पोर्टेंट होता है वो होता है कॉस्ट लेना, जो कंपनी आपके लिए अप्लाई करती है। सिंगल एप्लीकेशन की कॉस्ट फ़ी जो होती है वो two hundred thirty nine pound होती है, जो कंपनी आपके लिए पे करती है जब वो आपके लिए कॉस्ट अप्लाई करती है। सिर्फ कॉस्ट ही नहीं होता, इसके अलावा कंपनी को ईयरली बेस पे इमिग्रेशन स्किल चार्जेस पे करना पड़ते हैं। बड़ी कंपनीज मीन जो लार्ज स्केल पर हैं उनको जो है वो वन थाउजेंड ईयरली जो है वो इमिग्रेशन स्किल चार्जेस जो हैं वो पे करना पड़ते हैं, यानी कि वो आपकी इमिग्रेशन स्किल चार्जेस पे जो है वो आपके लिए ईयरली वन थाउजेंड पाउंड जो है वो पे करेगी। जितने साल का वीज़ा होगा उतने साल का ही वो जो है आपके लिए स्किल चार्जेस पे करेंगे। छोटी कंपनीज़ को three hundred sixty four pound जो है वो पे करना पड़ेंगे ईयरली ऑन स्किल इमिग्रेशन। तो जो है वो इमिग्रेशन स्किल चार्जेस क्या होंगे? तो इमिग्रेशन स्किल चार्जेस अगर आप वन ईयर के लिए आपके लिए पे कर रही है तो वो three hundred sixty four pounds पे करेगी। थ्री इयर्स के लिए जो है वो one thousand ninety two pounds. और अगर वही कंपनी जो है वो आपके लिए फाइव ईयर का जो है वो कॉस्ट अप्लाई कर रही है, जो इमिग्रेशन स्किल चार्जेस हैं आपके वो one thousand eight hundred and twenty pounds होंगे। अगर कॉस्ट और इमिग्रेशन चार्जेस को हम टोटल करें तो थ्री ईयर का कंपनी जो है वो आपके लिए one thousand three hundred thirty one pound जो है वो पे करेगी। अगर वो आपके लिए जो है वो फाइव ईयर के लिए आपके लिए अप्लाई कर रही है, यानी कि अगर हम कॉस्ट को और इमिग्रेशन स्किल चार्जेस को टोटल करें तो कंपनी जो है वो two thousand fifty nine pound जो है वो आपके लिए पे करेगी। अगर ये कंपनी की कॉस्ट है तो जो आपके लिए पे करती है। तो ये था टोटल कॉस्ट का ब्रेकडाउन जो मैंने आपके लिए जो है वो आपको बताया है, जो आपकी कंपनी जो है वो पे करती है या जो कॉस्ट जो है वो आप खुद पे करते हैं। और जितने भी एक्स्ट्रा चार्जेस होते हैं, यानी कि चाहे फिफ्टीन थाउजेंड हैं, टेन थाउजेंड हैं, ट्वेंटी थाउजेंड पाउंड्स हैं, तो वो सब जो होते हैं वो एक्स्ट्रा कॉस्ट में आ जाते हैं। तो वो तो ज़्यादातर एजेंसीज़ की जेब में, कंपनीज़ की जेब में या आपकी कंसल्टेंट की जेब में जाते हैं। जो मैंने आपको प्राइसेस बताई हैं इन दो वीडियोस में, वही मेन कॉस्ट होती हैं आपके वीज़ा के लिए। बाकी जो ऊपर के फंड्स होते हैं वो सारे उनकी जेब में जाते हैं, वो आगे आपको ज़्यादा पता है कि वो क्या करते हैं उन चीज़ों का। तो उसके अलावा जो है वो जो स्पॉन्सरशिप में Uk में आए हैं, कुछ केसेस ऐसे ही हैं जिनको ज़ीरो फ़ीस पे करना पड़ती है, क्योंकि वो उनकी कंपनी ही उनका सारा अमाउंट जो है वो वीज़ा कॉस्ट से लेके I H S charges, cost charges और जो है वो स्किल चार्जेस जो हैं वो ख़ुद ही कंपनी पे करती है जो लोग स्पॉन्सरशिप में Uk पे आए हैं। आई होप कि आपको जो है ये मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो के लिए जो है वो लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें and do not forget to hit the bell icon. Thank you so much for watching my video.